हलो दोस्तो इंडियागर चैनल में आपका स्वागाज है दोस्तो आज है 25 फरवरी 2021 से 36 जितने में मातपूरा करेंटा फेर बनते हैं उसके बारे में पूरे डिटेस से डिसकस करेंगे और हर कोस्टन से जुड़े इंपोर्टेंट फेक्टेक बारे में मैं बताऊंगा तो वी के पहला कोस्टन है हाल ही में मुख्यमरी मंत्री निर्धन कन्या विवाह योजना के तहत कितने लोगों जोड़े का विवाह किया गया इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा ड़ी 240 जोड़े का कोस्टन के स्पष्टिकरण देखते हैं 240 जोड़े के सामोहिक विवाह परखर चाहूंगे 60 लाख कुरोना महमारी के दवरान लगबक 11 माह तक राजानी में एक भी भव्य सरकारी योजना या आयोजन नहीं होगा है साल 2021 2021 के विवाह परखर पहला सामोहिक आउजन 27 फरवरी को सामोहिक विवाह के रूप में होने जा रहा है मुख्य मंत्री निर्दन कन्या विवाह उजना के ताहद लगबक 240 जोड़ो के विवाह की अंतिम रूप दिया जा रहा है महिला एवंबाल विवाक के अधिकारी कर्मचारी जोर सोर से तैयारी में जूटे हैं पिछले साल फरवरी महा में साइंस कॉलेच में दान में बारिस ने बाधा डाली थी और जैसे तैसे साधी संपन होई थी इस साल बारिस अत्व अन्य परिसानियों से बचने इंडोर स्टेडियम में एवजन किया जा रहा है इसमें लगबग साट लाग रुपे का खर्च आएगा जिससे आप इमिज में देख साकते हैं दोस्तों ये सामू ही बिवा है इसमें साट लाग का खर्च आएगा और दोसो चालीस जोडों का बिवा किया जाएगा चिरी निष्ट कोस्टन क्यों बढ़ते हैं चाटिसगर करींटा फिर खामारे नेस्ट कोस्टन हाल ही में सिनियर नेशनल पावर लिप्टिंग चेंपियन सिप गोल्ड मेडल किसने जीता है तो इसका करेक्ट इंसर हो जाएगा ची जे रामा लचमी ने जीता है कोस्टन किस पस्टिक रण देखते हैं रायपूर मंडल की जे रामा लचमी ने जीता सिनियर नेशनल पावर लिप्टिंग चेंपियन सिंग में गोल्ड मेरल जीता इसका एवजन 17 फर्वरी से 21 फर्वरी के बीच कोमेट्यूर में किया गया था नेशनल प्रतियोगेता में धक्षडपूर मद्ध रेलवे रायपूर मंडल की दो महिला खिलाडियों का चैन भारतिय रेल टीम की ओर से किया गया था जिसमें जे रामाल अच्मी 56 किलोग्राम तथा संतोसी जहां 63 किलोग्राम वर्ग शमू में चैन किया गया था प्रतियोगेता के दवरान 56 किलोग्राम वर्ग शमू में जे रामाल अच्मी ने इस्टाक 175 किलोग्राम बेच प्रेस 115 किलोग्राम तथा डेड लेफ्ट 117.5 किलोग्राम उठाकर कुल 457.5 किलोग्राम वजन उठाकर अपने वजन वर्ग शम्मू में श्वड़ा पदक जीता है दोस्तों जिससे आप इमेज में देख सकते हैं अब राइपूर की बात आई है राज़धानी तो राइपूर के बारे में कुछिंपोर्ट अश्रात देखते हैं राइपूर की स्थाप्ना दो नौंबर 2018, 61 मुख्याल है राइपूर, किस नधी की किनारे बसा है, तो राइपूर खारून नधी किनारे बसा है चतिसगड की राजदानी अट लगन है रायपूर, 1862 में रायपूर को चतिसगड का संभाग बनाय गया, 1967 में रायपूर को चतिसगड का सबसे प्रतम नगर निगम बनाय गया, अध्योगिक छेट्ल, उडला प्रदेश का प्रतम अध्योगिक, विकास केंदर इस्तित है, सेलतरा प्रदिश का सबसे बड़ा आध्योगी विकास केंद्र, साइकल कॉंप्लेक्स, एगरो एक्सपोर्ट जोन, भानपूरी में अप्रेल पार्क, रो भाठा में मेटल पार्क, तिल्दा राइस कॉंप्लेक्स पॉली पार्क, छतिसगड की सर्वधिक राइस म पारी मडवा ग्राम में इस्तित है, परसदा वी नरायड सी है, अंतराष्टी क्रिकेट स्टेडियम, नागरजुन, क्रश्टरक्षन, हैदराबाद द्वारा, निर्वित किया गया है, NIT, National Institute Technology, NIT का पूरा नाप, रायपूर, पंदित दीन देयर, आयू, स्वास्यों, चिक मारत का एक मात्र, जोहाटकेश्वर, मंदिर, रायपूर, खारुन, नंदी के दठ पर इस्तित है, तो इस कोशन सितना इंपोर्टेंट फेक्टों को आप याद रखिए, चली नेश्ट कोशन क्यों बढ़ते है, चत्रिजगर करेंटा फेर का हमारा नेश्ट कोशन, हाल ही म सोरोजगर, मार्गदर संकेंद्र, आडावाल, जगदलपूर में 27 परवरी को प्राता, 11 बजे से, 4 बजे तक, प्लेस्मेंट कैम का याजन किया जाएगा, इस प्लेस्मेंट कैम में, एल्ट सिक्रेटी सर्विस रापूर, 36 गड़ के, खूल, 265 पदों पर भढ़ती की 30 पद, फनिचर कारिगर के 10, करपेंटर हेलपर 10, एवं फनिचर आटिस्ट के 30 पदों पर भढ़ती की जाएगी, मार्केटिंग, एक्सक्यूटिव, सुपर्वाइजर, पुरूस, असिस्टेंट सुपर्वाइजर के लिए सक्षडि की युगता, इसना तक, मांगी गई है सेक्रिटी गार्ड, एजेंट फनिचर, कारिगर, करपेंटर हेलपर पनिचर, आटिस्ट के लिए सक्षडि तेवेता, आठी पास होना अनिवार्या, इच्चू का आवेदक, जिना रोजगार कारियाला है, आडावाल में उपस्तित होकर इसका लाब उठा सकते हैं, ये कहा अगा अब बस्तर की बात आई है, तो बस्तर के बारे में कुछ इंपर्टेंट, फेक्ट देखते हैं, बस्तर की स्थापना, 1948 मुख्याला जगदलपूर बस्तर किसनदी के किनारे बसा है तो बस्तर इंद्रवती नदी के किनारे बसा है इंद्रवती बस्तर की जीवर रेखा उद्गम रामपूर थैमूर मैगर पहाड़ी से हुआ है इंद्रवती नदी के उद्गम बस्तर को साल वाने का दुइप कहा जाता है जल प्रपात चित्रकूट इंद्रवती नंदी पर है तिरत गड़ मुनगा भार नंदी पर इस्तित है कांकेर घाटी राष्टी उद्दान 1982 सबसे छोटा पाड़ी मेना को यहाँ सरक्षड किया जाता है भैसा ताहम मगर मक्षो का प्राक्ति इस्थल सरण इस्थल जगदलपूर चवराहो का सहर रूद्र प्रताब देव काक्ती वन्जवारा बसाया गया है दलपस सागल प्रदेश के सबसे बड़े छेत्र फरकन उसार गोचा पर्व असाड माह में आजित किया जाता है काक्ती राजा प्रुसुत्यम देदारा इसको प्रहरम किया गया है बस्तर का दसरह विश्व में शर्वधिक 75 दिनों तक चलने वाला दसरह है खरीज हीरा तोकपाल से प्राप्ते किया जाता है बकसाइड आसना तारपूर से अबराग दर्वा घाटी से बस्तर में हाज तस्तिल पर कांप्लेक्स की स्थापना की जा रही है बस्तर में 1972 में लर्न जातियम म्यूजियम को बसाया कया तो इस कोशन से इतना इंपोर्टेंट फेक्टो को आप याद रखिए एक्जाम में ऐसे कोशन पूछे जाते हैं तो इस वीडियो आप लोगो कैसा लगा दोश्तो कमेंट बाक्स में जरूर बताना यादि मेरे इस वीडियो से आपको हेल्फिल मिला हो तब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक से और कमेंट थैंक्स फर वाचिंग इंडियागर